Class five Hindi chapter three Khilonewala के एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स हम देखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है, तुम्हें किसी ना किसी बात पर रूठने के मौके तो मिलते ही होंगे, तो अक्सर तुम किस तरह की बातों पर रूठती हो? तो जब मम्मी पापा मुझे डांटते हैं या मेरा भाई मुझे टीवी नहीं देखने देता तो मैं रूठ जाती हूँ। नेक्स्ट है, माँ के अलावा घर में और कौन-कौन है जो तुम्हें मनाते हैं? माँ के अलावा घर में पिताजी और दादाजी हैं। दादाजी मुझे बहुत प्यार दुलार देते हैं। तो इस तरीके से आप लोग लिख सकते हैं। क्वेश्चन टू है, हम ऐसे कई त्यौहार मनाते हैं जो बुराई पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं। ऐसे त्योहारों के बारे में और उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करके कक्षा में सुनाओ। तो ऐसे त्योहारों में दशहरा मुख्य है। इस दिन राम ने रावण का वध करके बुराई पर अच्छाई की जीत हासिल की। उस दिन से हर साल यह त्यौहार बड़े धूमधाम से पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। क्वेश्चन थ्री है, तुमने रामलीला के ज़रिए या फिर किसी कहानी के ज़रिए रामचंद्र के बारे में जाना समझा होगा, तुम्हें उनकी कौन सी बातें अच्छी लगी? तो आंसर है, अपने माता-पिता के प्रति उनकी आज्ञाकारिता मुझे सबसे अच्छी लगी। इसके अतिरिक्त और भी कई गुण उनमें थे जो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे उनका उच्च आदर्श, उनका त्याग, धैर्य और उनकी कर्तव्य परायणता आदि। क्वेश्चन फोर है, नीचे दिए गए भाव कविता की जिन पंक्तियों में आए हैं उन्हें छांटो। खिलौने वाला साड़ी नहीं बेचता है, तो कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी। तो इसमें देखिए, खिलौने वाला बच्चों को खिलौने लेने के लिए आवाज़ें लगा रहा है। मुझे कौन सा खिलौना लेना चाहिए, उसमें माँ की सलाह चाहिए। माँ के बिना कौन मनाएगा और कौन गोद में बिठाएगा। तो ये देखिए अलग-अलग भाव यहाँ पर, तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा लेगा गोद में, मनचाही चीज़ें कौन देगा। तो जो भाव है कि माँ कितना प्यार करती है और माँ से सलाह लेकर के पूछ करके बच्चे काम करते हैं। खिलौने वाला बच्चों को खिलौने लेने के लिए आवाज़ लगाता है तो बच्चों को पता लग जाता है कि खिलौने वाला आ गया है। खिलौने वाला साड़ी नहीं बेचता है, वो तो खिलौने बेचता है, है ना। नेक्स्ट है, मूंगफली ले लो मूंगफली, गरम करारी टाइम पास मूंगफली। तुमने फेरी वालों को ऐसी आवाज़ें लगाते ज़रूर सुना होगा। तुम्हारे गली मोहल्ले में ऐसे कौन से फेरी वाले आते हैं और किस ढंग से आवाज़ लगाते हैं, उनका अभिनय करके दिखाओ। तो कबाड़ी कबाड़ी वाला, रद्दी पेपर वाला, सब्जी वाला, दस का सवा किलो आलू ले लो, हरे भरे मटर ले लो, प्याज ले लो, है ना। तो अलग-अलग तरीके से आप बता सकते हैं। खेल खिलौने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम यहाँ लिखे खिलौनों में से कौन से लेना पसंद करोगी? तो आप जो है आ, कुछ भी, मैं रेलगाड़ी लेना पसंद करूँगी क्योंकि चलते समय उसमें छुक छुक आवाज़ आती है, वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। तुम अपने साथियों के साथ कौन-कौन से खेल खेलती हो? तो कबड्डी, लुका छुपी, खो खो, बैडमिंटन, जो भी आप गेम खेलते हैं वो लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, खिलौने वाला शब्द संज्ञा में वाला जोड़ने से बना है। नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित हिस्सों को ध्यान से देखो और संज्ञा, क्रिया आदि पहचानो। तो ये देख लीजिए, आंसर है पान एक संज्ञा है यहाँ पर, है ना, पान संज्ञा है। दिल्ली जो है वो भी एक संज्ञा है। फिर जो पाँच यहाँ पर आ रहा है, महमूद पाँच बजे आने वाली बस से आएगा, विशेषण है ना। फिर बोलना क्रिया होती है एक, दाढ़ी संज्ञा होती है, ऊपर क्रिया विशेषण, और रात जो है यहाँ पर जो आई है संज्ञा है, है ना। और ऊपर क्या होता है, ऊपर यहाँ पर क्रिया विशेषण होता है। फिर उसके बाद दाढ़ी जो है वो संज्ञा। तो इस तरीके से ये हो गए क्वेश्चन आंसर्स। Thank you.